Bihar board inter admission आज 22 जून से शुरू हो गया है और ये 30 जून तक आपका ऑनलाइन चलता रहेगा। तो आइए जानते हैं कैसे आपको ऑनलाइन करना है, ऑनलाइन फॉर्म भरने में कौन सी सावधानी बरतनी है, क्या आपके डिटेल्स बताए गए हैं। साथ साथ अगर आप दसवीं में फर्स्ट डिवीज़न है या सेकेंड डिवीज़न है या थर्ड डिवीज़न है तो आपको कैसे ऑनलाइन करना है। अगर आप bihar board के स्टूडेंट हैं तो कौन सा फॉर्म भरना है, अगर आप सी बी एस ई के हैं तो कौन सा फॉर्म भरना है, सारी डिटेल बताई गई है। साथ ही साथ कॉलेज चयन कैसे करना है, क्योंकि कॉलेज चयन अगर आप गलती करते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल ध्यान से फॉर्म भरना है, एडिट का कोई ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। अगर आप एक गलती करते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और आपको एक साल का नुकसान हो सकता है। तो बिल्कुल ध्यान से जैसे मैं बता रहा हूँ पूरी वीडियो देखिएगा और आप घर बैठे भी कर सकते हैं या पूरी जानकारी समझ जाते हैं तो आप साइबर कैफ़े में भी जाकर कर सकते हैं। आइए जानते हैं स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको ऑनलाइन करना है। पहले पूरी जानकारी यहाँ पे समझ लेते हैं। पहले कुछ डिटेल्स देख लेते हैं जो कि आपको न्यूज़पेपर में बता दिया गया है, उसे समझ लेते हैं, उसके बाद ऑनलाइन करने को आपको लेके चलते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहले यहाँ पर क्या बताया गया है कि आज से आप तीस जून तक फॉर्म जो है भर सकेंगे। ठीक है, आज है आपका 22 जून और 22 जून से आपका 30 जून तक फॉर्म भरने का डेट यहाँ पे दिया गया है। अब यहाँ पे देखिए क्या डिटेल्स बताए गए हैं। सावधानी से भरे विकल्प, यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा गया है अगर आप ग्यारहवीं में नामांकन का विकल्प सावधानी पूर्वक चुनना होगा, क्योंकि ofss के माध्यम समय एक बार विकल्प चुनने के बाद वही विकल्प अंतिम माना जाएगा और इसमें एडिट का कोई ऑप्शन नहीं होगा। देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि एडिट का कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा। नामांकन प्रक्रिया के दौरान उन्हें बदला नहीं जाएगा। रजिस्ट्रेशन करते समय न्यूनतम 10 कॉलेज, यानी कम से कम आप 10 कॉलेज का चयन आप कर सकते हैं और अधिक से अधिक 20, यानी 10 से कम कॉलेज नहीं चुनना है आपको, कम से कम 10 कॉलेज तो चुनना ही है और अधिकतम 20 कॉलेज। इसके लिए पिछले साल का कटऑफ भी जारी कर दिया है और आप पिछले साल का कटऑफ भी देख सकते हैं कि इस कॉलेज का कितना है, उस अनुसार आप चुन सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे कुछ डिटेल बताए गए हैं कि विद्यार्थी ऑनलाइन आवेदन फॉर्म सहज वसुधा केंद्र जाकर भी कर सकते हैं या मोबाइल से भी कर सकते हैं। ठीक है, कैसे करना है सब कुछ मैं यहाँ पे बताऊंगा। ठीक है, और यहाँ पे देखिए फ़ी जो है साढ़े तीन सौ रुपया आपको लगेगा। अब आइए जानते हैं कैसे भरना है और कौन सा फॉर्म किसे भरना है। इन करने के लिए आसानी से आपको सीधे बिहार हेल्प सर्च करना है और बिहार हेल्प डॉट इन पे जाना है। उसके बाद मोबाइल को बाइट कर लेना है इस तरीके से, ठीक है, ताकि आपको आसानी से खुल सके। अब यहाँ पे नीचे की ओर जाइएगा और यहाँ पे देखिए Bihar board 11th admission का लिंक जो है वो यहाँ पे जारी हो गया है। इस लिंक पे आपको क्लिक कर लेना है। ठीक है, देख सकते हैं आज 22 जून से आपका ऑनलाइन शुरू हो गया है और आपको नीचे की ओर जाना है। ठीक है, डॉक्यूमेंट्स के bihar board के बच्चे आप सबके लिए एक धमाकेदार खबर। डॉट के बारे में आप तो जानते ही होंगे, जहां कोई भी सवाल को स्कैन करके आप बस पाँच सेकंड में अपने कोई भी सवाल का वीडियो सोल्यूशन पा सकते हैं। वही डाउटनट इस बार बिहार में टॉपर्स की लड़ी लगा दी है। यहाँ पर रहे बच्चे रैंक वन, जी हाँ रैंक वन के साथ साथ रैंक फोर, रैंक फाइव, रैंक सेवन और रैंक एट हासिल किए हैं। इस जोश को कायम रखते हुए डाउटनट ने अपने अगले बैच जिसका नाम है हासिल बैच लॉन्च किया है, जो कुछ ही दिनों में शुरू होने वाला है। तो अगर आप कक्षा दसवीं या बारहवीं Bihar Board हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं तो आज ही जाइए और अपने आप को हासिल बैच के लिए नीचे दिए गए लिंक पर जाकर रजिस्टर करें, जहां 10 साल से अधिक एक्सपीरियंस टीचर की टीम आपको टॉपर बनाने में जी जान लगा देगी। तो जल्दी से जाइए और खुद को रजिस्टर कीजिए। बारे में मैंने पहले ही बता दिया था कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, ठीक है। तो एक बार यहाँ पे देख लेना, यहाँ पे भी लिखा हुआ है तो आप यहाँ पे भी देख लेना। मैं सीधे आपको ऑनलाइन करने के लिए यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। ये आपका डॉक्यूमेंट्स है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप, ठीक है, आपको लगेंगे। देख लेना, टेंथ का मार्कशीट है, रोल कोड रोल नंबर है, ईमेल आईडी है, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है और S C, S T, O B C, ये सारे जो डॉक्यूमेंट होते हैं, ठीक है, जाति प्रमाण पत्र, ये आपको लगेंगे। अब आते हैं ऑनलाइन करने के लिए सीधे आपको लिंक पे। ऑनलाइन करने के लिए देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ऑनलाइन अप्लाई, क्लिक here. जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का पेज खुलकर सामने आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए अगर ये ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में है, जो विद्यार्थी ऑफलाइन में फॉर्म भरेंगे, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, अगर आप सहज वसुधा केंद्र से फॉर्म भर रहे हैं, Bihar Board के स्टूडेंट हैं तो पाँच नंबर फॉर्म भरेंगे। अगर आप Bihar Board के स्टूडेंट नहीं हैं और सहज वसुधा केंद्र से फॉर्म भर रहे हैं तो छः नंबर फॉर्म भरेंगे। अगर आप डीआरसीसी ऑफिस से फॉर्म भर रहे हैं, Bihar Board के स्टूडेंट हैं तो सात नंबर फॉर्म भरना है। अगर Bihar Board के स्टूडेंट नहीं है, डीआरसीसी ऑफिस से भर रहे हैं तो आठ नंबर फॉर्म भरना है। अगर आप ऑनलाइन कर रहे हैं तो आपको ऑनलाइन कैसे करना है अब मैं आपको ये बताता हूँ, ठीक है। सबसे पहले देखिए, ऑनलाइन करने से पहले आपको कटअप देख लेना है कि पिछले साल 2021 में कटअप क्या रहा था। पहला कटअप, ठीक है, उसके बाद सेकंड कटअप देख लेना है, फर्स्ट सिलेक्शन कटअप। तो यहाँ से आप फर्स्ट सिलेक्शन कटअप पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा कि आप डिस्ट्रिक्ट वाइज वैसे आवेदक जिन्होंने मैट्रिक उसी स्कूल से उत्तीर्ण किया है, अगर सेम स्कूल से उत्तीर्ण किए हैं तो यहाँ पे टिक आउट करेंगे। अगर किसी और से पास किए हैं और दूसरे जगह एडमिशन लेना है तो सेकेंड पोजीशन पे क्लिक करेंगे और अपना डिस्ट्रिक्ट जो है वो आप चूज कर लेंगे। अब यहाँ पे सो बटन पे क्लिक करेंगे और आपको स्कूल कॉलेज वाइज कटअप जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि पिछले साल का कटअप क्या रहा था, उसी अनुसार जो है आपको यहाँ पे एडमिशन लेना है। देख सकते हैं कटअप यहाँ पे जारी कर दिया है कि कितने परसेंट पे किसका एडमिशन यहाँ पे हुआ था, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कटअप यहाँ पे जारी कर दिया गया है कि सामान्य का क्या था, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी, ठीक है, सबका देखिए यहाँ पे जारी कर दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे Online kaise करना है ये आपको मैं बताता हूँ। देखिए Online करने के लिए आपको क्लिक करना है स्टूडेंट लॉगिन पे। यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन आएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने Online करने का ऑप्शन जो है वो यहाँ पे खुल जाएगा। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा स्लो खुलेगा क्योंकि अभी तुरंत शुरू हुआ है। इंटरमीडिएट नामांकन हेतु आवेदन करने वाले यहाँ पे क्लिक करें, लॉगिन करें। करने के लिए आपको इस तरीके का फॉर्म आपको खुलकर सामने आएगा और वहाँ पे आपको भरना है। सबसे पहले विद्यालय परीक्षा का नाम, आप Bihar Board से हैं तो BSEB लिखेंगे, Bihar Board से नहीं है दूसरे बोर्ड का चयन करेंगे। परीक्षा किस साल उत्तीर्ण किए हैं, ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं कि आप इस साल पास किए हैं तो ही आप फॉर्म भर सकते हैं, आप किसी साल पास किए तो फॉर्म भर सकते हैं। इस साल पास किए हैं 2022 सेलेक्ट करेंगे। एनुअल है तो एनुअल लिखेंगे, कंपार्टमेंटल दिए हैं तो कंपार्टमेंटल क्लिक करेंगे। ठीक है, डेट ऑफ बर्थ पहले दिन, महीना और साल, रोल कोड, रोल नंबर डालना है। उसके बाद देखिए आवेदक का नाम, यहाँ पे आपको अपना नाम फिल करना है, यहाँ पे आपके पिताजी का नाम और यहाँ पे आपके मदर्स का नाम, सभी कैपिटल लेटर में फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करेंगे तो ये आपको गैलरी में जाएगा और यहाँ से आप फ़ोटो जो है वो अपलोड कर पाएंगे। ठीक है, उसके बाद देखिए आपका क्या मार्क्स रहा था, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है कि अधिकतम मार्क्स कितने रहे थे और फुल मार्क्स कितने हैं। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए कि आपके फुल मार्क्स कितने हैं, 500 है और आपको मार्क्स कितना आया है, आपको मार्क्स आया है 300, 250 जो आया है यहाँ पे आपको फिल करना है। इस तरीके से आपको फिल, जो भी यहाँ पे फॉर्म भर रहे हैं बिल्कुल ध्यान से भरिएगा, बिल्कुल जो आप परसेंटेज डालेंगे बिल्कुल आपका एक्यूरेट परसेंटेज होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे लिंक जो है वो यहाँ पे एक्टिव हो रहा है और फटाफट 30 जून तक ही Online है और कोई भी एडिट का ऑप्शन आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आपको बता दें कि अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए प्रोस्पेक्टस एक बार आप लोग को डाउनलोड कर लेना है। नीचे जाएंगे तो प्रोस्पेक्टस आपको मिलेगा और यहाँ से प्रोस्पेक्टस जो है वो आपको डाउनलोड कर लेना है और अच्छे से एक बार पढ़ लेना है। सारी जानकारी आपको बता दी गई है कि आपको मैक्सिमम जो है वो 20 कॉलेज ही चयन करने हैं और मिनिमम 10 कॉलेज। कैसे चयन करना है, कॉलेज वाइज आपको अपने डिस्ट्रिक्ट के अनुसार कटअप देख लेना है और उसके बाद जो है कॉलेज चयन करके फॉर्म फिलअप कर देना है। तो देर बिल्कुल ना करें, आज ही Online करें क्योंकि आपके पास मात्र 9 दिन का समय है। तो मिलते हैं आपसे नए वीडियो में। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया और वीडियो को शेयर जरूर करें।